मैं चिराग पासवान।
मैं राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ।
मैं जीतन राम मांझी।
राष्ट्रपति भवन में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली एन डी ए सरकार के मंत्रियों ने अपने पद और गोपनीयता की शपथ ली। मोदी तीन पॉइंट ओ कैबिनेट इस बार बिहार के आठ सांसदों को जगह मिली है। बी जे पी से चार, जे डी यू से दो और लोजपा रामविलास से एक सांसद को मोदी कैबिनेट में जगह मिली है। वहीं हिंदुस्तान आवामी मोर्चा के एक सांसद मोदी तीन पॉइंट ओ कैबिनेट में जगह बनाने में कामयाब रहे हैं।
मैं जीतन राम मांझी सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता हूँ कि।
बिहार उन राज्यों में से एक है जहां एन डी ए ने बेहतरीन प्रदर्शन किया। बिहार से एन डी ए को तीस लोकसभा सीटों पर जीत मिली है। बारह सीटों पर जीत दर्ज करने वाले Nitish Kumar जहां किंगमेकर के रूप में उभर कर सामने आए, वहीं चिराग पासवान ने सभी पांच सीटें जीतकर शानदार प्रदर्शन किया। बिहार में एन डी ए के इस प्रदर्शन का मोदी तीन पॉइंट ओ कैबिनेट में भी साफ असर देखने को मिला। जे डी यू के जिन दो सांसदों को मोदी कैबिनेट में जगह मिली, उनमें राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह और राज्यसभा सांसद रामनाथ ठाकुर का नाम शामिल है।
मैं राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करता
ललन सिंह Nitish Kumar के बेहद करीबी माने जाते हैं। वो जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष और सत्रहवीं लोकसभा में जदयू के संसदीय दल के नेता रह चुके हैं। इसके अलावा जदयू के राज्यसभा सांसद रामनाथ ठाकुर को भी मोदी तीन पॉइंट ओ में जगह मिली है। रामनाथ ठाकुर बिहार के पूर्व सी एम जननायक कर्पूरी ठाकुर के बेटे हैं और राज्यसभा में जदयू के संसदीय दल के नेता भी हैं। वहीं बी जे पी की बात करें तो पिछली सरकार में मंत्री रहे गिरिराज सिंह और नित्यानंद राय को एक बार फिर मोदी कैबिनेट में जगह मिली है।
ईश्वर की शपथ लेता हूँ कि मैं।
दोनों बी जे पी के कद्दावर नेता हैं और मोदी शाह के बेहद करीबी माने जाते हैं। वहीं सतीश चंद्र दुबे और राजभूषण चौधरी निषाद को भी मोदी कैबिनेट में जगह मिली है। लोजपा रामविलास से केवल एक सांसद को मंत्री पद मिली है। लोजपा रामविलास के मुखिया और हाजीपुर से सांसद चिराग पासवान ने शपथ ली है। मोदी तीन पॉइंट ओ में लोजपा से वो एकमात्र कैबिनेट मंत्री हैं। वहीं हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के एकमात्र सांसद जीतन राम मांझी को भी कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। मांझी गया सीट से चुनकर आए हैं।